हेलो नमस्कार and welcome back to the channel. अच्छा, आप लोग के पास whisky में बहुत ज़्यादा ऑप्शन होता है, राइट? और अगर नई whisky ट्राई करने की बात है तो उसमें भी लोग बहुत ज़्यादा हेजिटेट नहीं करते हैं। आप अगर स्कॉच whisky पी रहे हैं तो कोई दूसरी बर्बन whisky आपको दे दी जाए, या इवन स्कॉच whisky में ही इतनी लंबी चौड़ी लिस्ट है कि एक के बाद दूसरा, दूसरे के बाद तीसरा आप ज़रूर ट्राई करना चाहते हैं। अगर इंडियन whisky की ही बात करें तो लोग मतलब एंट्री लेवल से लेकर के और धीरे धीरे मिड रेंज, फिर प्रीमियम, फिर अल्ट्रा प्रीमियम, बहुत लंबा चौड़ा लिस्ट है और ज़्यादातर लोग अपग्रेड करना चाहते हैं, नई नई whisky का टेस्ट एक्सपीरियंस करना चाहते हैं, फील करना चाहते हैं। लेकिन वही जब बात आती है rum की, और rum में भी स्पेशली dark rum, तो होता क्या है, आपका चॉइस सीधा सीधा जाकर के एक पर्टिकुलर rum पे अटक जाता है और वो है Old Monk. कहीं कहीं पे आजकल वो बकार्डी ब्लैक या फिर कैप्टन मॉर्गन भी लोग थोड़ा थोड़ा पीना शुरू कर दिए हैं, लेकिन Old Monk का तो जवाब ही नहीं है। हालांकि Old Monk ही एक rum अवेलेबल है इंडिया में, ऐसी कोई बात नहीं है, बहुत तरह तरह के rum अवेलेबल हैं। जैसे अगर मैकडॉवल सेलिब्रेशन की ही बात करें तो सेल के मामले में बिल्कुल भी पीछे नहीं है Old Monk से। लेकिन उसकी खासियत क्या है, उसका डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क बहुत शानदार है, यूनाइटेड स्पिरिट्स का ब्रांड है और ज़बरदस्त डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क है। Old Monk के केस में क्या होता है, बहुत से स्टेट में आपको अवेलेबल ही नहीं रहेगा, तो जब अवेलेबल नहीं है तो आपके पास चॉइस नहीं है, तो फिर जो अवेलेबल है वो पीते हैं। Contessa is very good rum. ये ग्लैडियस का वाइट rum के साथ साथ dark rum भी लॉन्च किया है, मैंने ऑलरेडी उसका रिव्यू किया था, Old Monk के साथ कंपैरिजन भी किया था, वो भी बढ़िया rum है, ठीक ठाक rum है, कोई प्रॉब्लम नहीं। लेकिन आज हम लोग बात करेंगे Trek, ये भी Indian rum है, Trek टू एक्सप्लोर। और फर्स्ट लुक में जब इसकी पैकेजिंग देखते हैं, ये कॉपर कलर में बहुत शानदार, I don't know camera कितना जस्टिस कर पा रहा होगा, लेकिन अमेजिंग लुक है पैकिंग का। और उसके साथ ये ऑफ वाइट का जो कॉम्बिनेशन है, ओवरऑल पैकिंग आपको मैं चारों तरफ से एक बार दिखा देता हूँ। One of the best packaging जो मैंने देखा है इंडियन ब्रांड में, वो आपको यहाँ देखने को मिलता है, ज़बरदस्त पैकेजिंग। अच्छा, इसको मैंने परचेज़ किया है रांची में, झारखंड में। इसकी एमआरपी है सेवन फोर्टी। अगेन मैंने पहले भी बताया है कि झारखंड में क्या है, गवर्नमेंट के हाथ में है सारा लिकर बिजनेस, और सरकार जो ब्रांड आपको पिलाना चाहेगी आप वही पिएंगे। Old Monk आसानी से झारखंड में मिलता नहीं है, लेकिन इसकी पैकेजिंग इतनी खूबसूरत है कि ये Old Monk अगर मिलते भी रहे तब भी मैं इसको एक बार चेक करने के लिए ज़रूर ख़रीदता। अभी देखते हैं अंदर का बॉटल कैसा है।
अमेजिंग बॉटल डिज़ाइन। चलिए इसको मैं ज़रा साइड कर देता हूँ। अभी इसके बॉटल डिज़ाइन को देखें, ये जितना ही सिंपल डिज़ाइन है बॉटल का, उतना ही स्टाइलिश और उतना ही प्रीमियम लग रहा है अनडाउटेबली। बहुत खूबसूरत बॉटल डिज़ाइन, एकदम simple, there is no gimmick, nothing, एकदम सिंपल सिंपल डिज़ाइन है, but it's really looking very classy. और अगेन ये ऑफ वाइट के साथ कॉपर का जो कॉम्बिनेशन है कलर का, इट इज़ फैंटेस्टिक। एक नज़र डालते हैं इसके इंग्रेडिएंट्स वगैरह पे, तो इंग्रेडिएंट्स में है grain neutral spirit, Caribbean and Indian natural rum spirit, demineralised water, natural and nature identical flavours. तो rum में फ्लेवर ऐड करना ये कोई नई बात नहीं है, बहुत सारे rum में फ्लेवर ऐड किया जाता है। तो अच्छी बात क्या है, Caribbean Rum जो है वो इसमें ब्लेंड किया गया है, साथ में इंडियन जो ग्रेन न्यूट्रल स्पिरिट, मतलब आपको पता है मोलेसिस बेस्ड अल्कोहल होता है और उसमें कोई बुराई नहीं है, क्योंकि मोलेसिस से जो अल्कोहल बनता है वही rum का बेस इंग्रेडिएंट है। तो मोलेसिस वाला अल्कोहल है और उसमें Caribbean Rum को ब्लेंड किया गया है। और सामने क्या लिखते हैं, blend of aged Caribbean and Indian rum spirit with notes of tropical fruit and hint of berries. तो ट्रॉपिकल फ्रूट और बेरीज का इसमें टेस्ट मिलेगा। अच्छा, ये Old Monk की पॉपुलैरिटी जो है, एक तो one of the oldest liquor brand है इंडिया का। उसके बाद क्या है, Old Monk is very smooth, उसमें अल्कोहल का कोई भभका नहीं मिलता, आप चाहें तो उसको नेट भी कंज्यूम कर सकते हैं। उसके बाद क्या है, उसमें चॉकलेट का फ्लेवर मिलता है, बटर स्कॉच का फ्लेवर मिलता है, थोड़ा थोड़ा स्पाइसेस मिलते हैं। तो ये सब मिल करके वो एक ज़बरदस्त बेहतरीन फ्लेवर ऑफर करता है। और उसको फिर कोक के साथ अगर आप उसको मिक्स करके पीते हैं तो कोक के साथ इतना ज़बरदस्त उसका कॉम्बिनेशन आता है कि फिर मज़ा ही आ जाता है। तो अब ये सिंस नया ब्रांड है, लेकिन इंडिया में क्या है, मैंने पहले ही आपको बताया कि rum की जब बात होती है और स्पेशली dark rum की, तो बात सीधा आके पहुंच जाता है कि ये बूढ़ा बाबा Old Monk से टक्कर ले पाएगा या नहीं। तो वही आज हम लोग चेक करेंगे। सबसे पहले एक पेग पोर करते हैं इसका, और उसके बाद प्रॉपर नोजिंग एंड टेस्टिंग भी। लेकिन एक बार फिर से कहूँ, ये बॉटल डिज़ाइन जो है, हालांकि it's not very different, Old Monk का भी ऑलमोस्ट इसी तरह का बॉटल, पर वो टेक्सचर डिज़ाइन है और आइकॉनिक है, बहुत ज़बरदस्त लगता है। दिस इज़ वेरी सिंपल, ज़बरदस्त सिंपल डिज़ाइन है, but it I don't know why I am liking this bottle. और आप लोग भी कमेंट करके बताइएगा कि ये बॉटल डिज़ाइन एक्चुअली आपको कैसा लगा। नज़दीक से दिखा रहा हूँ।
ओके, चलिए अब आगे बढ़ने से पहले एक बार आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा, जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो please do subscribe my channel. Video अच्छा लगे तो ज़रूर वीडियो को लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा अपने फ्रेंड्स के साथ, सो that कि आने वाले और इस तरह के वीडियो, whisky Review, rum पे रिव्यू, डिफरेंट टाइप के रिव्यूज़ जो है काफ़ी इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ होते हैं, वो सब आपके फ्रेंड भी इंजॉय कर पाएँ। चलिए अब बारी है इसको नोज़ करने की। सच कहूँ, इंडिया में जितना भी rum का ब्रांड है उसमें ज़्यादातर में आपको एक तो मोलेसेस वाला अल्कोहल का एक स्मेल मिलता है, उसके साथ साथ कुछ मेडिसिनल टाइप का, दवा टाइप का एक स्मेल मिलता है जो कि बहुत शानदार नहीं लगता है। ये उसके हिसाब से काफ़ी बढ़िया टेस्ट कर रहा है। कलर डेफिनेटली वही कैरामल कलर इसमें ऐड किया जाता है और डार्क जो एक्चुअल जो rum का कलर होना चाहिए, I think ये कुछ लेस डार्क है as compare to Old Monk, but बढ़िया लग रहा है कलर, स्वीट डेफिनेटली लग रहा है। और जो ये फ्रूटी और बेरीज़ का जो फ्लेवर ये बता रहे हैं वैसा कुछ फील नहीं हो रहा है, बट ओवरऑल जो एक्सपीरियंस है थोड़ा वुडी डेफिनेटली लग रहा है, जो I think as किया गया होगा, जो rum इसमें ब्लेंड किया गया है। तो यस, वुडी नोट आ रहा है, थोड़ा स्वीट है और थोड़ा स्मूथ है as compare to regular Indian rum, but वो फ्रूट और बेरीज़ का वैसा कुछ नोज़ पे नज़र नहीं आया। यस, बट इंटरेस्टिंग है। आगे टेस्ट नो डाउट स्ट्रांग है, बट बहुत इंटरेस्टिंग है। और पहला सिप लेने के बाद मैं अभी कह सकता हूँ कि जो भी Old Monk के फ़ैन हैं एक बार इसको ट्राई ज़रूर कीजिए। हो सकता है आपको पसंद ना आए, हो सकता है आपको बहुत अच्छा लगे। डिफरेंट है, Old Monk से काफ़ी डिफरेंट इसका टेस्ट है। जैसा मैंने आपको बताया Old Monk में क्या है, कॉफ़ी, बटर स्कॉच और थोड़ा स्पाइसीनेस, उस तरह का एक फ्लेवर मिलता है। ये डेफिनेटली फ्रूटी है और थोड़ा सा सिट्रसी टाइप का, या क्या मैं कहूँ आपको, ये कुछ रेजिन के जैसा उस तरह का ये फ्लेवर ऑफर कर रहा है।
मैं बेट करता हूँ इतना इजी टू ड्रिंक और कोई Rum आपको इस प्राइस रेंज में नहीं मिलेगा। Old monk डेफिनेटली आप निट पी सकते हैं, but this is very smooth, बहुत मज़ेदार। डेफिनेटली इसके साथ मिक्सिंग का कॉम्बिनेशन हम लोग देखेंगे कि किस चीज़ के साथ ये बहुत कोक के साथ हम लोग ट्राई करेंगे, कुछ कॉफ़ी के साथ कॉकटेल बनाने की कोशिश करेंगे, बट वो सब नेक्स्ट वीडियो में हम लोग ट्राई करते हैं। ये तो फर्स्ट एक्सपीरियंस लेने की बात थी and I am really impressed. जो ये नोज़ पे हालांकि उतना कुछ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी नहीं फील दिया था, but it was overall very good on nose. लेकिन अगर टेस्ट की मैं बात करूं, it's very good, very good taste. क्या स्मूथनेस है, लेयर बनाता हुआ धीरे से नीचे चला जाएगा और हल्का सा कुछ एक स्पाइसेस का नोट और डेफिनेटली वो फ्रूटी नोट्स आपको जो है ना वो बैक में माउथ फिल में आपको फील होता रहेगा। Mouth feel again is also very good. तो Old Monk से डेफिनेटली कंपेयर करने के लायक है, हालांकि it's not very similar to Old Monk. इसका जो टेस्ट प्रोफाइल है वो Old Monk के जैसा बिल्कुल नहीं है, Old Monk से काफ़ी डिफरेंट है, but it's definitely very good rum. और uh, अगर झारखंड में this is seven forty, that means I I think Delhi Haryana उस साइड में ये कुछ चार पाँच सौ रुपये में मिलेगी। तो ज़बरदस्त Rum है एट this price. तो I am very much sure आप लोग समझ गए होंगे किस तरह का Rum है। फिर से रिक्वेस्ट करूंगा, जो भी Old Monk के फ़ैन हैं, एक बार बिल्कुल न्यूट्रल होकर के इस Rum को ज़रूर ट्राई कीजिए। और मेरे को लगता है कि आपको अगर बहुत शान, बहुत अमेजिंग ना लगे तो कम से कम बुरा भी नहीं लगेगा। Old Monk की एक लीगेसी है, पचासों साल से लोग Old Monk को पीते आ रहे हैं, हर किसी के बीच इतना पॉपुलर है। तो Old Monk is like a cult. ये तो एकदम न्यूली बॉर्न बेबी है उसके सामने, but I think it's very interesting rum, ज़रूर ट्राई करना चाहिए आप लोगों को। I hope video आप लोगों को अच्छा लगा होगा, इंटरेस्टिंग लगा होगा, इन्फॉर्मेटिव भी लगा होगा। अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ, और मिलेंगे ऐसे ही इंटरेस्टिंग और इन्फॉर्मेटिव वीडियो में। तब तक take very good care of yourself. Bye bye.